डिलीवरी के बाद जब हॉस्पिटल से बेबी और मदर डिस्चार्ज होते हैं तो बच्चे के लिए कुछ सप्लीमेंट्स और मेडिसिन्स डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। हेल्दी न्यूबॉर्न बेबी को केवल vitamin D3 रिकमेंड किया जाता है, जिसको एक साल के लिए दिन में एक बार देना होता है और जिसमें 400 इंटरनेशनल यूनिट मात्रा होती है। अगर बेबी को कोई प्रॉब्लम होती है तो उसके अकॉर्डिंग दूसरे सप्लीमेंट्स भी दिए जा सकते हैं। जो बच्चे प्री टर्म होते हैं, यानी 9 महीने से पहले मदर की डिलीवरी हो जाती है, तो ऐसे बच्चों को vitamin D3 के साथ साथ calcium, phosphorus, iron, folic acid और मल्टीविटामिन्स के सप्लीमेंट्स भी दिए जा सकते हैं।